सब्सक्राइब करें हमारा चैनल और हमारे नए वीडियो देखने के लिए बेल आइकन पर क्लिक करें नमस्कार दस्टिक मित्रो मैं दर्मेश जोशी स्वागर करता हूँ आपका एस्टोफिक्स.com में इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ 26 नमबर से 2 दिसमबर तरका साप्ताइक भविश्यफल में राशी के जातों को इस सप्ता की शुरुवात आपके लिए अत्यन्द सुबकारी रहेगी आप वो आपके पिता की भाग्य वृद्धी होगी पिता की आयम में वृद्धी होने का योग है आपको आशा से अधिक धनप्राप्ति होगी, यात्रा प्रवास भी लावप्रदस सिद्ध होगी, वहीं इस समय आपको पत्नी से लाव होगा, शुख समरुद्धि में वृद्धि होगी, सरकार की तरफ से लाव होगा, घर में मांगलिक और धर्मिक प्रशन का आयोजन हो सकत है, लेकिन इसके बाद मंगल का राशी परिवर्तन आपके लिए अशुब है, ऐसे में आपको हर कारे में मुसीबत आ सकती है, स्वास्त भिगड़ सकता है, दुरगहटना अत्वा ओप्रेशन की योग भी बनते है, बवाशिर मसा जैसे रोग और आँख के रोके होने की साथ अनबन हो सकती है, तारिक 26, 27 और 28 के दिन प्रवाश न करें, इन दिनों में आपको शारी कर्ष्ट हो सकता है, दन और मान की हानी होगी, मानसिक चिंता में वृद्धी होगी, आपको कौट, कचरी और सत्रों के खिलाब अशफलता मिल सकती है, किसी के साथ चगड़ा हो सकता है, तारिक एक और दो के दिन परिवार में विवाद और कल्हकी स्थिती बनेगी, जिससे आपको मानसिक असंतों सरेगा, और अपने कारे में आपको अशफलता मिल सकती, तो मित्रों यह थी सब्ते की बविश्यवानी, इस वीडियो को देखने के बाद अगर आपको मन में कोई भी दूइधाय प्रस्न है, तो उपर दी गई लिंक पर क्लिक करें, और बात करें हमारे एक्सपर्ट जोतिसों से, नमस्कार, श्री गनिशायर्मा,